एक भिकारी था, रेल सपर में भीक मांगने के दोरान एक सूट बूट पैने सेट जी उसे दिखे, उसने सोचा कि ये विक्ती बहुत अमीर लगता है, इससे भीक मांगने पर यह मुझे अच्छे पेसे देगा, वहे उस सेट से भीक मांगने लगा, भिकारी को देखकर उस प्रणता ही रहता हूँ, मेरी इतनी उकात कहा है कि किसी को कुछ दे सको, सेट, जब किसी को कुछ नहीं दे सकते तो तुम्हें मांगने का भी कोई हक नहीं है, मैं एक व्यापरी हूँ और लेंदेन में ही विश्वास करता हूँ, अगर तुम्हारे पास मुझे कुछ देने को हो तबि मैं तुम्हें बदले में कुछ दे सकता हूँ, तबी वह स्टेशन आ गया जहां पर उस सेट को उतरना था, वह ट्रेंस से उत्रा और चला गया, इधर भीकारी सेट की कही गई बात के बारे में सोचने लगा, सेट के द्वारा कही गई बात उस भीकारी के दिल में शायद मुझे भीक में अधिक पेसे इसलिए नहीं मिलते, क्योंकि मैं उसके बदले में किसी को कुछ दे नहीं पाता हूँ, लेकिन मैं तो भीकारी हूँ, किसी को कुछ देने लाइक भी नहीं हूँ, लेकिन कब तक मैं लोगों को बेना कुछ दिये केवल मांगता ही इस बात को सोचते हुए दिन बर गुजरा, लेकिन उसे अपने प्रश्न का कोई उत्तर नहीं मिला, दूसरे दिन जब वह स्टेशन के पास बेठा हुआ था, तब भी उसकी नजर कुछ फुलों पर पड़ी, जो स्टेशन के आसपास के पोदों पर खिल रहे थे, उसने जब भी कोई उससे भीक देता, तो उसके बदले में वह भीक देने वाले को कुछ फूल दे देता, उन फूलों को लोग खुश होकर अपने पास रख लेते थे, अब भीकारी रोज फूल तोड़ता और भीक के बदले में उसने महसूस किया कि अब उसे बहुत अधिक लोग भीक देने लगे हैं, वह स्टेशन के पास के सबी फूलों को तोड़ लाता था, जब तक उसके पास फूल रहते थे, तब तक उसे बहुत से लोग भीक देते थे, लेकिन जब फूल बाड़ते बाड़ते खत्म हो जाते, तो उसे भीक भी नहीं मिलती थी, अब रोज ऐसा ह चलता रहा, एक दिन जब वह भीक मांग रहा था, तो उसने देखा कि वही सेट प्रेन में बेटे हैं, जिसकी वज़े से उसे भीक के बदले फूल देने की प्रेरणा मिली थी, वह तुरंत उस व्यक्ति के पास पहुँच गया, और भीक मांगते हुए बोला, आज मेरे पा उस सेट को यह बात बहुत पसंद आई, सेट वह क्या बात है, आज तुम भी मेरी तरह एक व्यापारी बन गये हो, इतना कहकर फूल लेकर वह स्टेशन पर उतर गया, लेकिन उस सेट द्वारा कही गई बात एक बार फिर से उस भीकरी के दिल में उतर गई, वह बार बार उ बहुत खुश होने लगा, उसकी आँखे अब चमकने लगी, उसे लगने लगा कि अब उसके हाथ सफलता की वह चाबी लग गई है, जिसके द्वारा वह अपने जीवन को बदल सकता है, वह तुरंत ट्रेन से नीचे उतरा, और उत्साइत होकर बहुत तेज आवाज में, उ लोगों ने उसे देखा, तो सोचा साइद यह विकारी पागल हो गया है, अगले दिन से वह विकारी उस स्टेशन पर फिर कभी नहीं दिखा, एक वर्ष बाद इसी स्टेशन पर दो व्यक्ति सूट बूट पहने हुए यात्रा कर रहे थी, दोनों ने एक दूसरे को देखा तो उनमें से एक ने दूसरे को हाथ चोड़ कर प्रणाम किया, और कहा, क्या आपने मुझे पहचाना? सेट, नहीं तो, शायद हम लोग पहली बार मिल रहे हैं, भिकारी, सेट जी, आप याद कीजिए, हम पहली बार नहीं, बलकि तीसरी बार मिल रहे हैं, सेट, मुझे या जिसको आपने पहली मुलाकात में बताया कि मुझे जीवन में क्या करना चाहिए, और दूसरी मुलाकात में बताया कि वास्तव में मैं कौन हूँ, नतीजा यह निकला कि आज मैं फूलो का एक बहुत बड़ा व्यापारी हूँ, और इसी व्यापार के काम से दूसरे सहर जा रहा हूं आपने मुझे पहली मुलाकात में प्रकरती का नियम बताया था जिसके अनुसार हमें तब ही कुछ मिलता है जब हम कुछ देते हैं लेन देन का यह नियम वास्तव में बहुत काम करता है मैंने यह बहुत अच्छी तरह महसूस किया है लेकिन मैं खुद को हमेशा भि व्यापारी बन चुका हूँ, अब मैं समझ चुका हूँ कि वास्तों में एक विकारी नहीं, बलकि एक व्यापारी बन चुका हूँ, समझ की ही तो बात है, विकारे ने स्वयम को जब तक विकारी समझा, वह विकारी रहा, उसने स्वयम को व्यापारी मान लिया, तो व्यापा di Ben Gea